हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि band sim ko chalu kaise kare. तो दोस्तों, अगर आप लोग जानना चाहते हो कि simcard अगर बंद हो जाता है तो उसे वापस चालू कैसे करें, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। दोस्तों, हम सब लोग हमारे फ़ोन में इंटरनेट का रिचार्ज करवाते हैं, जो कि हम अपने simcard पे करवाते हैं। हम में से सब लोग अलग-अलग कंपनी के simcard इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग तो दो से तीन या फिर ज़्यादा simcard का भी इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, simcard में हमें मोबाइल नंबर मिलता है और वो मोबाइल नंबर हमारे लिए बहुत ही अहमियत रखता है, क्योंकि हमने हमारा मोबाइल नंबर कई जगहों पर दे रखा होता है। लेकिन अगर वो मोबाइल नंबर हमारा simcard बंद हो जाता है तो वो मोबाइल नंबर भी बंद हो सकता है। तो दोस्तों, इसे एक्टिवेट कैसे करना है, यानी कि आपका जो बंद हुआ simcard है उसे वाप-, वापस एक्टिवेट कैसे करना है, यही आज के इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके यह जरूर बताइएगा कि आप लोग कौन सी कंपनी का simcard यूज़ करते हो, Jio का, Airtel का या फिर Vodafone Idea, इसमें से किस कंपनी का simcard आप लोग यूज़ करते हो, ये नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, simcard बंद हो जाने पर जो हम उसको एक्टिवेट करते हैं उसे जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि simcard आखिर में बंद क्यों हो जाता है। तो दोस्तों, सभी कंपनी ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India के नियमों के तहत सभी ऑपरेटर कंपनी काम करती है। यानी कि आपकी Vodafone, Airtel, Idea जो भी कंपनी है, ये सारे ट्राई के नियमों के अनुसार ही काम करती है। अगर आप इनमें से किसी भी नियम को तोड़ोगे तो आपका simcard भी बंद हो सकता है, यानी कि आपका simcard बंद हो जाएगा अगर आप ट्राई के नियमों को तोड़ते हो। दोस्तों, अगर आप अपने प्रीपेड simcard को नब्बे दिन तक यूज़ नहीं करते हैं तो आपका कार्ड बंद हो जाता है, तो आपका ये simcard बंद हो जाएगा, इसका मोबाइल नंबर आपके किसी भी काम का नहीं होगा। दोस्तों, प्रीपेड और पोस्टपेड simcard क्या होते हैं, इससे इसके पहले वीडियो में मैंने बताया है, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, नब्बे दिन के अंदर आपका कार्ड बंद हो सकता है अगर आपने उसे इस्तेमाल नहीं किया है तो। और इसके बाद आपको वो सिम रीएक्टिवेट करने के लिए पंद्रह दिनों का समय दिया जाता है, इसे आप ग्रेस पीरियड भी कह सकते हो। इन पंद्रह दिनों में अगर आप इस पंद्रह दिनों में सिम अपना वापस चालू नहीं करवा सकते हैं तो कंपनी उस सिम को बंद कर देती है और बाद में उस नंबर को रीलॉन्च कर देती है। उसके बाद कोई भी व्यक्ति उस सिम को खरीद सकता है। तो दोस्तों, इस तरह से आपका simcard बंद हो जाता है। पहला है कि अगर आपका simcard नब्बे दिनों तक बंद है तो आपका simcard बंद हो जाता है। दूसरा है कि अगर आपका simcard बंद होने के बाद जो पंद्रह दिनों का आपको ग्रेस पीरियड मिलता है, उसमें भी अगर आपने अपना simcard चालू नहीं करवाया तो आपका simcard परमानेंटली बंद कर दिया जाएगा और उसके बाद में कोई भी व्यक्ति उस नंबर को खरीद सकता है।
तो दोस्तों अब जानते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या है, यानी कि हम बंद सिम को चालू कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपना आधार कार्ड और जो आपका simcard बंद हुआ है वो नम, मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। तो आपको अपना आधार कार्ड लेकर रिटेल स्टोर पर जाना होगा और वहां जाकर उन्हें बताना होगा कि ये आपका simcard बंद हो चुका है। फिर वो चेक करेगा और अगर आपका सिम ग्रेस पीरियड में होगा, यानी कि आपका सिम बंद हुए पंद्रह दिन अभी बाकी होंगे, तो वो आपको सिम को एक्टिवेट कर देगा। दोस्तों अगर आपका ग्रेस पीरियड यानी कि पंद्रह दिन से भी ज़्यादा हो गया है नब्बे दिन के बाद, तो वो देखेगा और अगर वो सिम किसी ने नहीं लिया होगा तो वो सिम आप दोबारा से खरीद सकते हो। इस तरह से आप अपना सिम वापस चालू करा सकते हो। दोस्तों इस तरह से आप अपने simcard को वापस चालू करके वो उसी अपने मोबाइल नंबर को हासिल कर सकते हो जो कि पहले आपका था। तो पहला इसमें यह है कि आपको रिटेल स्टोर पे जाना है अपना डॉक्यूमेंट लेकर, और अगर आपका simcard बंद हो चुका है लेकिन अब उसका ग्रेस पीरियड अभी भी चल रहा है तो आपका simcard एक्टिवेट हो जाएगा। अगर उसका ग्रेस पीरियड भी खत्म हो चुका है तो फिर आपको simcard नया लेना पड़ेगा, यानी कि उसी नंबर को आप दोबारा से ले सकते हो अगर किसी और ने वो नंबर नहीं ले रखा है तो। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपना simcard चालू करवा सकते हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।